Today I will discuss new topic of body fluid and its circulation ठीक है। तो आज हम लोग अलेवेंथ का जो ह्यूमन फिजियो पार्ट है उसका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक या जिसको हम बोले बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट उसको रीड करने वाले हैं, जिसका नाम क्या है मेरा ईसीजी। ईसीजी जिसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलते हैं, ठीक है। ये अगर ईसीजी की अगर हम बात करें, अगर जब भी ईसीजी कहीं पे भी आए तो हमको सबसे अगर समझना समझ में यही आता है कि इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे हर साल दो या एक क्वेश्चन क्या तो मोस्टली पूछे ही जाते हैं, चाहे वो नीट एग्ज़ाम हो या फिर कोई भी एंट्रेंस हो। तो यह इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इसको आज हम अच्छे से रीड करेंगे क्या ईसीजी क्या होता है। इसमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट मेरा क्या है कि इसका जो ग्राफ होता है, ठीक है, वो ग्राफ भी इसमें देखेंगे। ग्राफ अगर हम समझ गए तो इस सारे कॉन्सेप्ट को अच्छे से माइंड में बैठ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए हमको अच्छे से वीडियो में समझना है, देखना है। और ये जो सारे पॉइंट्स है सारे एन बेस्ड है, ठीक है, सारा एन बेस्ड लाइन है और इसको हम अच्छे से समझने की ट्राई करेंगे। तो पहला मेरा क्या है कि ईसीजी हम किसको बोलते हैं। ईसीजी क्या है, जिसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलते हैं। ईसीजी को इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलेंगे, ठीक। ECG is graphical representation of electrical activity of the heart during a cardiac cycle. ECG जो है मेरा क्या है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, जिसमें क्या होता है हमको ग्राफ के द्वारा समझना पड़ता है क्या जो हार्ट हमारा एक्टिविटी शो करता है, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी जो भी हार्ट शो करेगा हम किसमें देखेंगे, ईसीजी मशीन में देखेंगे। जो भी हार्ट एक्टिविटी शो करेगा तो हम उसको किसके हेल्प से देखेंगे, ईसीजी मशीन के हेल्प से, मतलब इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ के हेल्प से हम देखेंगे, ठीक है। उसके बाद मेरा क्या है कि you are familiar with the scene from typical hospital and television. हम लोग ये जो सीन है ईसीजी मशीन का हम हॉस्पिटल या टेलीविज़न पे देखे होंगे कभी ना कभी। तो उसमें क्या होता है कि patient monitoring machine that show voltage trace on screen and make the sound. क्या होता है इसमें, ये जो मशीन रहता है इसमें क्या होता है, पेशेंट को क्या कर किया जाता है, इस मशीन से कनेक्ट किया जाता है और स्क्रीन पे इसका जो हार्ट का एक्टिविटी होता है, स्क्रीन जो रहता है मशीन का, उस पर क्या होता है उसका हार्ट का एक्टिविटी को देखा जाता है, ठीक है। जब हार्ट का एक्टिविटी का जो साउंड रहता है, मेक द साउंड, अगर पीप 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 आ रहा है तो मतलब क्या हुआ, हार्ट एक्टिविटी शो कर रहा है। अगर पी ऐसे आ जाए, ठीक है, तो समझ लेना क्या कि the as the patient goes into cardiac arrest. अगर ऐसे साउंड अगर हमको देखने को मिले पी ऐसे, तो हमको समझ लेना कि उसका हार्ट का जो एक्टिविटी है वो क्या हो गया, इस काम करना बंद हो गया, ठीक है। तो उसके बाद क्या आता है कि ये जो मशीन रहता है हम उसको क्या बोलते हैं, जिसमें हम ये सब देखते हैं हार्ट का साउंड पीप पीप, उसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलते हैं। यह दो ऐसे टर्म है जो बहुत ही कंफ्यूज करता है, इसलिए हमको अच्छे से इसको कन्फ्यूजन को क्लियर करना है। यह जो मशीन रहता है जिसमें हम देखते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलेंगे। और जो हमको ऑप्टेन मिलेगा उसको हम क्या बोलेंगे, जो एक्टिविटी हमको ऑप्टेन होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बोलेंगे। ग्राम और ग्राफ, ग्राम बोलेंगे जो हमको एक्टिविटी ऑब्टेन होगा ग्राफिकल, उसको ग्राम बोलेंगे। और जो हमको मशीन रहेगा जिसमें हम देखेंगे तो उसको हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलेंगे, ठीक है। तो ये इसका इम्पोर्टेंट दो तीन दो टर्म है। उसके बाद क्या होता है कि ये तो हम साउंड देख लिए, लेकिन हम इसको कैसे पर्सन को कनेक्ट करेंगे, मतलब तो उसमें क्या है कि the patient connected to machine with three electrical leads. अगर हमको ई सी जी करना है, चेकअप करना है किसी भी इंडिविजुअल या पर्सन का, तो हम क्या करेंगे, two each wrist and left ankle, या जो पर्सन का दो हाथ है, दोनों हाथों में क्या करेंगे, ई सी जी मशीन से इसको क्या करेंगे, कनेक्ट करेंगे, या फिर क्या होगा लेफ्ट एंकल मतलब कहनी में ई मशीन को क्या करें, कनेक्ट करके जो पर्सन रहेगा उसका क्या होगा, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी को हम क्या कर पाएंगे, ई सी जी मशीन में देख पाएंगे। तो ये हो गया उसका कहाँ पे मतलब ईसीजी लगा के हम क्या करें, इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हम हार्ट का पता कर पाएंगे, ठीक है। तो इसमें क्या है कि दो दोनों हाथों में रिस्ट जिसको कलाई बोलते हैं, और दूसरा क्या है कि एंकल मतलब कहनी में। और जो ये क्या है मेरा इसका इम्पोर्टेंट कुछ लाइन है। उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट मेरा इसमें क्या है कि इसका ग्राफ है। अगर ये ग्राफ की अगर हम बात करें, इतना इंपॉर्टेंट ग्राफ है, अगर ये ग्राफ अगर हम अच्छे से समझ गए, ठीक है, तो मेरे को फिर ये टॉपिक का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो इस ग्राफ में क्या है कि जो एक्टिविटी मशीन पे शो करेगा, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ जिसमें बोलते हैं, तो इसमें P Q R S T मतलब ऐसे ग्राफ मेरे को देखने को मिलता है। ये जो ई सी जी मशीन होता है इसमें ऐसे ग्राफ देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये जो ग्राफ है स्टार्टिंग का जो स्टार्टर स्टार्टअप के पॉइंट जो इसको हम क्या बोलेंगे, पी बोलेंगे। फिर ये जो मेरा ग्राफ जैसे यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इंक्रीज हुआ, इसको क्या बोलेंगे, जहाँ से इंक्रीज हो रहा है क्यू हो गया, फिर यहाँ पे आर, फिर जहाँ पे नीचे डाउन हुआ तो इसको एस बोले, मतलब पी एक हो गया, फिर क्यू आर एस एक हो गया, फिर टी हो गया, फिर उसके बाद ग्राफ क्या है ऐसे रहेगा, ठीक है। तो ये जो पी रहेगा इसको हम क्या बोलेंगे, डीपोलराइजेशन इन आर्ट्रिया, ठीक है। ये पी वाले को डीपोलराइजेशन इन आर्ट्रिया, और क्यू आर एस को हम क्या बोलेंगे, डीपोलराइजेशन इन वेंट्रिकल, और ये जो टी वाले पॉइंट इसको हम क्या बोलेंगे, रिपोलराइजेशन, ठीक है। तो ये इसका इंपॉर्टेंट वेव है जिसको हम क्या बोलते हैं, पी हो गया, क्यू आर एस एक वेव है, टी एक वेव है और पी एक वेव है। तो ये जो सारे वेव इसको अच्छे से हम नीचे देख रहे हैं, देखेंगे तो क्या है मेरा पी जो है इसको हम क्या बोलेंगे, क्या है कि P wave represent the electrical excitation. P wave जो रहता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, इलेक्ट्रिकल एक्साइटेशन, जिसको हम क्या बोलते हैं, depolarization of atria which leads to the contraction in both atria. जब क्या होगा, दोनों आर्ट्रिया में कंट्रैक्शन होगा, मतलब कॉन्ट्रैक्ट करेगा दोनों आर्ट्रिया मेरा, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे हम, पी वेव बोलेंगे, ठीक है। जिसमें क्या आएगा मेरा डीपोलराइजेशन ऑफ आर्ट्रिया, अगर कहीं पे भी आ जाए तो हमको क्या समझना है कि पी वेव की बात कर रहा है। डीपोलराइजेशन ये इंपॉर्टेंट लाइन है। डीपोलराइजेशन किस में होगा, पी वेव में होगा, तो ये हमको याद रखना है डीपोलराइजेशन। उसके बाद क्या है मेरा Q R S wave, Q R S wave में क्या आएगा कि it represent the depolarization of ventricle. इसमें क्या था, आर्ट्रिया था पी वेव में, लेकिन इसमें क्या है मेरा वेंट्रिकल है। किसमें, क्यू आर एस वेव में क्या है मेरा वेंट्रिकल का डीपोलराइजेशन होगा।
और जो इसका अगला लाइन है वो मेरा क्या कि which initiate the ventricle contraction जो वेंट्रिकल रहेगा उसमें क्या गया कॉन्ट्रेक्शन करेगा, कौन करेगा मेरा? क्यू आर एस वेव फिर उसके बाद क्या होगा कि contraction start shortly after Q and marks the beginning of systole जिसको हम सिस्टोल अगर आ गया तो समझना कॉन्ट्रेक्शन की बात कर रहे हैं। ठीक है क्यू आर एस वेव जो होगा वो क्या होगा? शॉर्टली स्टार्ट कब हो जाएगा? जब ये क्यू एंड होगा, जब क्यू खत्म होने के बाद क्या होगा? यहाँ से क्या होता है मेरा? ये जो क्यू आर एस वेव होगा वो क्या होगा? स्टार्ट हो जाता है यहाँ से मतलब सिस्टोल स्टार्ट हो जाता है यहाँ से। क्यू के बाद यहाँ से यहाँ सिस्टोल स्टार्ट हो जाता है, ठीक है, बिगनिंग हो जाता है, ठीक है। उसके बाद जो टी वेव है, ये क्या टी वेव क्या रिप्रेजेंट करता है? It represent the return of the ventricle from excited to normal state. ये जैसे हार्ट पहले था वो क्या होगा, जो जब टी वेव आ जाएगा मतलब लास्ट में तो वो क्या होगा, हार्ट नॉर्म एक्साइटेड से क्या हो जाएगा, नॉर्मल स्टेट में आ जाएगा। मतलब जैसे पहले था बाद में टी वेव पे आके क्या होगा, वैसे हो जाएगा। मतलब जैसे पहले कंडीशन में था वैसे यहाँ पे आके कंडीशन में आ जाएगा, जिसको हम क्या बोलेंगे, रिपोलराइजेशन बोलेंगे। तो सिंपली क्या याद रखना है कि ये जो पी रहेगा इसको हम क्या बोलेंगे, depolarisation in atria, Q R S रहेगा तो इसको हम क्या बोलेंगे, डीपोलराइजेशन इन वेंट्रिकल। और अगर टी आ जाए तो हमको क्या समझना है कि रिपोलराइजेशन होगा, ठीक है। रिपोलराइजेशन किसका होगा, वेंट्रिकल का होगा, ठीक है। तो ये तीन वेव है, पी हो गया, क्यू आर एस हो गया और टी हो गया। उसके बाद क्या है कि end of T wave mark the end of systole. जैसे ही टी वेव का एंड अप होगा, ठीक है, तो क्या समझेंगे, एंड हो जाएगा किसका, कॉन्ट्रेक्शन का। फिर उसके बाद रिलैक्सेशन आता है जिसको डायस्टोल बोलते हैं, ठीक है। तो एंड हो जाएगा टी वेव तो हम क्या समझेंगे, सिस्टोल का एंड अप हो गया, मतलब कॉन्ट्रेक्शन खत्म हो गया। उसके बाद क्या हो गया कि ये सारे वेव, उसके बाद देखेंगे इसका क्या क्या सिग्निफिकेंस है, इसका यूज क्या क्या है, ठीक है। तो अगर यूज की बात करें तो क्या है कि determine heart beat rate of the individual. अगर हमको किसी भी इंडिविजुअल का हार्ट बीट पता करना, उसका हार्ट रेट या उसका जो भी एक्टिविटी होगा हार्ट का, तो हम किससे पता करेंगे, ईसीजी से पता करेंगे, या जो ग्राफ है, ठीक है, ईसीजी मशीन से हम क्या करेंगे, किसी भी इंडिविजुअल का हार्ट बीट को पता कर पाएंगे, ठीक है। इसका सिग्निफिकेंस है, यूज है। उसके बाद क्या है कि any deviation from this shape indicate the possible abnormality of disease, ठीक है। अगर कोई भी डेविएशन हमको, यह जो ग्राफ है जिस कंडीशन में, अगर यह एक नॉर्मल ग्राफ मान के चलो, अगर इसमें कोई भी हमको डेविएशन देखने को मिल जाए, कोई भी चेंजिंग देखने को मिल जाए, तो हम क्या समझेंगे, वो जो पर्सन है वो क्या एबनॉर्मेलिटी है या फिर उसको कोई डिजीज़ है। अगर डिजीज़ या एबनॉर्मेलिटी के कंडीशन में क्या होगा, जो मेरा नॉर्मल ग्राफ का जो कंडीशन है, जो ग्राफ है नॉर्मल, वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अगर चेंज हमको ग्राफ देखने को मिलेगा तो हम क्या समझेंगे, पर्सन को कोई एबनॉर्मेलिटी या डिजीज़ है। जैसे डिजीज़ की बात करें तो जैसे एन-, एंजीना पेक्टोरिस हो सकता है या फिर हार्ट फेलियर हो सकता है, ये क्या है, सारे हार्ट रिलेटेड डिजीज़ है, ठीक है। तो कब ये दिखाई देगा, जब मेरा जो ग्राफ है वो क्या होगा, डेविएशन, उसमें कोई भी चेंजिंग आएगा डेविएशन में, ग्राफ का डेविएशन में, तो हम क्या समझेंगे उसमें क्या एबनॉर्मेलिटी है या कोई डिजीज। उसके बाद क्या है इसका significance, It is of a great clinical significance, इसका बहुत ज़्यादा यूज़ है किसके, क्लिनिकल सिग्निफिकेंस में। क्लिनिकल सिग्निफिकेंस जैसे कि अगर हमको किसी भी पर्सन का हार्ट बीट पता करना है, उसका हार्ट काम कर रहा है नहीं है कर रहा है प्रॉपर, उसका हार्ट का क्या मतलब जैसे सेवेंटी टू टाइम पर मिनट क्या होता है हार्ट बीट क्या होता है करता है, ठीक है। तो वह सारे जो इसका क्लिनिकल सिग्निफिकेंस होता है हम किससे देख पाते हैं, ईसीजी मशीन से हम क्या कर पाते हैं, देख पाते हैं, ठीक है। तो ये इतना इसका इंपॉर्टेंट सारे पॉइंट्स है। पी तीन वेव है मोस्टली याद रखना, एक पी हो गया, एक क्यू आर एस हो गया, एक टी हो गया। पी को डिपोलराइजेशन बोलेंगे, क्यू आर एस वेव को हम क्या बोलेंगे, डिपोलराइजेशन वेंट्रिकल बोलेंगे, और टी को फिर क्या बोलेंगे, रिपोलराइजेशन बोलेंगे, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट है और इसमें जो जो इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा है क्या मेरा, ये जो मशीन रहता है उसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बोलेंगे, और जो ग्राफ रिप्रेजेंट होगा उसको हम इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बोलेंगे, और ये ईसीजी क्या है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ है, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स जो है क्या इससे related all are NCERT based, ये सारे पॉइंट्स जो क्या है एनसीईआरटी बेस्ड हुआ है, ठीक है। तो I hope आप इसको अच्छे से समझ गए होंगे। अगर इसमें कोई भी अगर आपको डाउट हो, अगर कोई भी पॉइंट अगर समझना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So I will try your answer या reply. So thank you so much guys.